हेलो एवरीवन, आज का वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है आपके लिए। अगर आपको आपके बच्चों को फैंसी ड्रेस कंपटीशन के लिए रेडी करना है तो आज मैं आपको जो बताने वाली हूँ, मैं बनाने वाली हूँ मेरी बेबी को शिप। ये बहुत ही इजी है, फटाफट से बन जाता है, ज़्यादा कोई हमें इसमें खर्चा करने की भी ज़रूरत नहीं है और है भी बहुत ही इजी। और बच्चे भी जब हम इसको भेजते हैं ना उसमें स्कूल में रेडी करके, तो अपन इनको आराम से भेज सकते हैं। इनको कोई लगना करना चुभना कुछ भी नहीं होता है। बहुत ही अच्छा है ये बनाना, तो आप वीडियो इसको लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले हमें चाहिएंगे एक टी शर्ट और एक पजामा। तो आयु का जो था पुराना टी शर्ट पड़ा था और पुराना पजामा था, वो मैंने लिया है। अगर आपके पास कोई ब्लैक कलर का टी शर्ट और पजामा हो तो आप वो लीजिए, वो सबसे बेस्ट है। लेकिन अगर नहीं हो तो आप भी मेरी तरह नॉर्मल सा कोई भी पुराना टी शर्ट या पजामा ले सकते हैं। इसके अलावा मैंने क्या किया था, लिया था कॉटन। कॉटन में लाई थी सिंथेटिक वाला, जैसे जो बिस्तर वगैरह भरने वाले होते हैं ना, उनसे मैं ख़रीद के लाई थी। तो टोटल मिला के मेरे सिर्फ साढ़े तीन सौ ग्राम ही कॉटन गया है। सिंथेटिक कॉटन लाई थी तो वो बहुत सस्ता पड़ता है। नॉर्मल जो हम कॉटन दूसरा लाते वो महंगा पड़ता है, तो वो मैं नहीं लाई थी, मैं ये वाला लाई थी। और इसको मैं इस तरह से पूरा प्रेस करवा के और फिर लेके आई थी। तो अब हमें क्या करना है कि इस तरह से ऐसे राउंड राउंड करके ऐसे छोटे छोटे से शेप बना देने हैं। तो इससे क्या होगा, अच्छे से पूरा इकट्ठा हो जाएगा रुई। और फिर हमें क्या करना है कि लेना है फेविकॉल। एक बार आप सारे बना लीजिए पजामे और टी शर्ट के जितने भी चाहिए आपको। इसके बाद हम इस पर फेविकॉल की हेल्प लेंगे और सारे कॉटन बॉल्स को इसके ऊपर लगा देंगे। फेविकॉल लगाते टाइम आप इतना ध्यान रखिएगा कि बहुत ज़्यादा फेविकॉल मत लगाना, क्योंकि हम दोनों साइड में लगाएंगे तो क्या होता है, कपड़ा बीच में से चिपक जाता है। तो थोड़ा सा इसको एयर ड्राई होने देना, इसके बाद सेकेंड साइड में लगाना। तो एक तरफ से अच्छे से सूख जाए, इसके बाद दूसरी तरफ लगाना, नहीं तो क्या आपस में कपड़ा चिपक जाता है। और बहुत ज़्यादा रहेगा तो क्या गीला गीला रहेगा तो जल्दी से ड्राई नहीं होगा। तो इसलिए जितना आपको रिक्वायरमेंट हो उतना ही फेविकॉल लेना। अब देखिए मैंने एक साइड में पूरा लगा दिया है। अब मैं क्या करूँगी, इसको थोड़ा सा सूखने दूंगी। इसके बाद इसको पलट के इसके पीछे भी पूरा मैं इसी तरह से भर दूंगी। टी शर्ट में मैंने दोनों साइड में लगाया है, लेकिन पजामे मैंने एक साइड में ही लगाया है, क्योंकि दूसरी साइड में बच्चों को बैठना होता है तो वो कंफर्टेबल नहीं रहता है, इसलिए पजामे में मैंने पीछे नहीं लगाया है, आगे ही लगाया है। एक बार मैंने थोड़ा सा ऊपर गैप छोड़ के फिर लगाया था, क्योंकि एक बार मैं इसको पहना के देखना चाहती थी, ट्राई करके इसके बाद मैं लगाना चाहती थी, ताकि पता चल जाए कि मुझे कितनी कॉटन की रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से मैं लगाऊंगी। इस वजह से मैंने थोड़ा सा स्पेस उसमें अभी छोड़ दिया है। अब मैं बना रही हूँ इसका हेयर बैंड। अगर आप पूरा कैप की तरह जैसे टोपी बनी होती है ना, वैसे पूरा आप बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बड़ा कपड़ा लेके बनाना होगा, लेकिन मैंने बिल्कुल शॉर्ट में बनाया है ताकि बच्चों को क्या इरिटेट नहीं करे। तो मैंने लिया है एक पुराना हेयर बैंड, इसके दोनों तरफ मैंने है ना फेविकॉल लगा दिया, नीचे की तरफ भी लगा दिया ताकि पीछे से अच्छा कॉटन लगा दूंगी तो अच्छा सॉफ्ट सॉफ्ट भी हो जाएगा और थोड़ा सा मोटा भी हो जाएगा, तो वाइट वाइट दिखेगा तो अच्छा लगेगा। तो इस वजह से एक बार मैंने पीछे की तरफ चिपका दिया, उसको मैंने बॉल्स नहीं बनाए, ऐसे राउंड राउंड करके ऐसे लंबा लंबा ही चिपका दिया है।
और जो मैंने आगे की तरफ कॉटन लगाया वो पूरे ऐसे बॉल्स बना के और फिर लगाए। तो देखिए हेयरबैंड हमारा रेडी हो गया। अब हमें लगाना है इसके ईयर। उससे पहले मैं बना रही हूँ इसका प्रॉप। उसके लिए मैंने क्या किया है, एक ब्लैक कलर का चार्ट पेपर लिया था, उसके अंदर कार्डबोर्ड रख दिया और दोनों तरफ से ब्लैक पेपर ये पूरा चिपका दिया है। इसके बाद मैंने लिया है ग्रीन कलर की शीट, इसमें बनाऊंगी मैं तीन कॉर्न। जो बाबा ब्लैक sheep वाली पोएम होती है ना, उसमें होता है ना एक मास्टर, डेम और लिटिल बॉय, तो उसके अकॉर्डिंग उस थीम को लेके मैं चल रही हूँ। तो इस तरह से तीन कॉर्न मैंने बना दिए, उसको चिपका दिया। अब इसके अंदर पूरा मैं फेविकॉल लगा दूंगी और इसके बाद ये जितने भी कॉटन्स की बॉल थी उनको मैं अच्छे से इसके अंदर चिपका दूंगी। अगर आपके पास इतना सारा कॉटन ना हो तो नीचे की तरफ आप इसमें न्यूज़पेपर भर दीजिए और ऊपर ऊपर खाली कॉटन बॉल्स रख दीजिए। मेरे पास कॉटन था तो मैंने सारा कॉटन बॉल से ही इसको भर दिया है। अब जो ब्लैक कलर का चार्ट पेपर था उसी से मैंने ये दो ईयर कट कर दिए हैं। तो अब मैं क्या करूँगी, इस तरह से पीछे की तरफ हेयर बैंड के मैं ये दोनों को चिपका दूंगी। तो देखिए हेयर बैंड हमारा रेडी हो गया है। और जो हमने प्रॉप रेडी किया था उसके ऊपर मास्टर, डेम और लिटिल बॉय का मैंने किसे कटआउट था, जो प्रिंट आउट था वो निकाल के और फिर उसके ऊपर चिपका दिया है। तो हमारा प्रॉप भी अच्छे से बन के रेडी हो गया है। आप ये प्रिंट आउट कलरफुल में निकाल सकते हो, वो ज़्यादा अच्छा लगेगा।
Baba Have you ever Yes, yes, yes. One for the master, one for the maid, one for the little boy lives down the lane.
तो बस ये थी आज की मेरी वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please like and subscribe my channel. Thanks for watching.